भाई और बहनों समस्याओं को चुनोतियों को पालते हुए पोस्ते हुए बेटर टूमोरों की कलपना नहीं की जा सकते हैं और हमारी सरकार के अप्रोश क्या है अगर मैं सहज भाव से आपको उधान दे कर बताना चाहूं जैसे अगर मैं आपी को कि दाइरे में बात करूँ कि अने सरफ हिंदुस्तान टाइम्स को भी पूछ रहा हूं ऐसा नहीं लेकिन मैं आपकी दुनिया से पूछ रहा हूं कि क्या कभी ऐसा होता है कि कि एडिटोरियल पेज के लिए कॉलम नहीं आ पाए तो आप लोग कहते हैं कि क्या हुआ कि कल तो छपा था तो आज ब्लैंक छोड़ देते हैं कि कभी ऐसा हुआ गया नहीं हुआ या कभी ऐसा हुआ हो कि अख़बार के आखरी पेज के लिए कोई ख़बर ही नहीं बची और उसे ब्लैंक छोड़ दिया गया हो यह सोच लिया गया हो कि पहले पेज से जब रीडर पढ़ना शुरू करता है तो आखी पहुंचते पहुंचते ठक जाएगा हो कहां देखने वाला है छोड़ दो आज लास पेज खाली रखो मुझे पूरा पता है कि आप लोगों ने हिंदुस्तान टाइम्स के इतिहास में किसी भी अख़बार ने अपने इतिहास में ऐसा कभी नहीं किया होगा अख़बार का हर पेश उत्तम से उत्तम बने इसके लिए आपके रिपोर्टर्स आपके न्यूजरूम के लोग जान लगा देते हैं लेकिन साथियों आप जानकर हरान हो जाएंगे कि हमारे यहां तो सरकारों ने देश के एक बहुत बड़े हिस्से को ही ब्लैंक छोड़ दिया था देश के यह वो जिले थे जो सबसे पिछड़े थे लगबग हर पेरामिटर पर सबसे पिछड़े माता मृत्यूदर सबसे ज़्यादा कहां इनी जिलों में नवजाद सिसुओं की सबसे ज़्यादा मृत्यु कहां पर इनी जिलों में कूपोशन की सबसे ज़्यादा सबस्या कहां इनी जिलों में तीका करन से सबसे ज़्यादा छुटे हुए बच्चे कहां इनी जिलों में पानी का, बिली का, सड़कों का सबसे ज़्यादा संकट कहा इनी जिलों में अब कॉंट्रास देखिए, विरुदाबास देखिए पहले की सरकारों का सबसे कम जोर किंजिलों में था, इनी जिलों में था सरकार के मंत्रियों की सबसे कम बैठर के किन जिलों में हुई इनी जिलों में हुई सरकार के सबसे कम जोर अफसरों की पोस्टिंग कहां हुई इनी जिलों में हुई यही सरकार की मॉनिटरिंग से सबसे दूर कौन रहा यही जिले रहे याने विकास की दोड़ में आखरी पेज पर रहने वाले इन जीलों को ब्लैंक छोड़ दिया गया था अपने नसीब पर अपने हाल पर छोड़ दिया गया था साथिवां आज जब हम बेटर टुमोरो की बात कर रहे हैं तो मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कि इन जीलों में पांच-दस लाग नहीं देश के पंदरा करोड अच्चन्द गरीब लोग रहते हैं ये लोग मुख्यत आया आदिवासी हैं, जनजाती हैं, दलीद हैं, पिछड़े हैं क्या बेटर टुमोरो के लिए इनके सपने कोई माइने नहीं रखते थे क्या इन जीलों के गरीबों को अपने उजवल भविश्य का सपना देखने का अधकार नहीं था? मैं इस सभागरा में बेटे हुए लोगों से पूछना चाहता हूँ, आपने मामीत का नाम सुना है क्या? नामसाई का नाम सुना है क्या? किफिरे का नाम सुना है क्या? आपने से किसी ने नहीं सुना होगा? और शाहिद कभी एकाद बार किसी ने सुन लिया? यह क्या है? यह हमारे देश के जीनों के नाम है, लेकिन काला हंडी का नाम तो आपको जानते होंगे, गुमला तो आपको पता होगा, बेगुश हराय हमारे कान पर पढ़ता है, गड़ चुरोली बस्तर हम सुनते रहते हैं, बार यूर बनों ऐसे 112 जिलों, यहने हंदुस्तान के करीब 700 जिले देखें, 112 जिलों को अब हमारी सरकाव, एस्पिरेशनल डिस्टिक की तहद विक्सित कर रही है, डेवलप्मेंट के हर परामिटर पर, गवरनेंस के हर परामिटर पर, अब पूरा फोकस करके हम इन जिलों में काम कर रहे हैं, चाहे वो कुपोशन हो, मातावर शिश्व मृत्युदर हो, बैंकिंग सुविदा हो, बीमा सुरक्षा हो, बिजली कनेक्शन हो, सिक्षा व्यवस्ता हो, स्वास्त से जुड़ी सुविदाय हो, हम तमाम परामिटर्स पर लगारतार रियल टाइम मॉनिटरिंग कर रहे हैं, सैंकडो अपसरों को विशेश तोर पर इन एस्पिरेशनल डिस्टिक के विकास्तियल ने लगाया गया है, आम तोर पर सरकारी मुलाजमों के प्रती नफ्रत का भाव, उनके प्रती देखने का एक नेगेटिव टेंप्रामेंट एक लंबे कॉल से बना हुआ है, लेकिन आपको जानके कहखुजी हुई कि दिल्ली में एर कंडिशन कमरों में बैठने वाले सैंकडो अपसर इन दिनों लगातार मेहने में दो बार तीन बार उन दूर दराज के डिस्टिक में जाकर के बैठते हैं, दो दो तीन तीन दीन वहां रहते हैं, उस टीम के साथ बैठ करके, रणनीती बना करके, इंप्लिमेंट करकरके, इस चीजों को बदलने के लिए खुद कोशिश कर रहे हैं, भारत सरकार के केंद्रिय दप्तर के सेंकडों मुलाजिमों का हिंदुस्तान के दूर दराज के इलाकों में दो दो दिन ट्रावेलिंग करना पुड़ता है, जा रहे हैं, इस बेटर टुमारो की तो गैरंटी है, और आज मैं हिंदुस्तान ट्राइम्स के मन से कह रहा हूँ, भारत के ओवरॉल डेवलप्मेंट परामेटर्स को सुधारने के लिए सबसे बड़ा पूश इनी 112 एस्परेशनल डिस्टिक्ट से मिलने वाला है, जब यहां के लोगों का भविश सुधरेगा, तो भारत का भविश अपनों आप सुधरना शुरु दिखेगा,